राहुल गांधी के लंदन में दिये गए बयान पर सियासी घमासान मचा हुआ है और इस बीच वरुन गांधी ने ट्वीट करके दावा किया है कि उन्हें भी डिबेट के लिए ऑक्सपोर्ड यूनियन का नियोता मिला था जिसे उन्होंने ठुकरा दिया था वरुन गांधी ने बकाइदा ट्वीट किया है उन्हें ट्वीट का लिखा है कि मैंने ऑक्सपोर्ड यूनियन में बहस के निमांतरन को ठुकरा दिया साथे उन्होंने लिखा कि भारत की राजनीती हमें अपनी नीतियों में सुधार के लिए आलोचना सुझाव देने की जगा देती है अंतरराश्ट्री मंच पर देश की बातें करना मेरे लिए अपमान जनक है वरुन गांधी ने भी ट्वीट करते हुए इस स्थिति के बारे में अपनी राय रखी है ट्वीट करते हुए उन्होंने लिखा है कि इस तरह से वहां ऑक्सफोर्ड यूनियन का प्रस्ताव उन्हें भी मिला था चर्चा के लिए लेकिन उन्होंने इस से ठुकरा दिया है उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा मैंने उक्सपोर्ट यूनियन में बहस का नियोता धुकरा दिया जबकि ये नियोता उन्हें मिला था उन्होंने ये भी कहा कि भारत की राज़नेती हमें अपनी नीतियों में सुधार के लिए आलोचना सुझाव देने की जखा देती है उन्होंने ये भी बताया कि अंतराश्ट्रे मंच पर देश की बाते करना मेरे लिए अपमान जनक है वरुन गान्धी का ये ट्उइट आपको दिखा रहे हैं जो उनकी तरह से ट्वीट किया गए जिसमनोंने बताया कि मुझे भी ओफार आया था लेकिन जिस तरीके की बाते की जा रही है वो बेहद निंदरिया है वरुन गांधी का ये ट्वीट एक तरह से राहूल गांधी पर पलटवार और नसीहत दी